हलो फ्रेंज वेलकम बाग तो किनीज कॉर्णर फ्रेंज इन टोडेज वीडियो वी आ गोई टॉक अबाउट इस स्किन केर रूटीन फॉर 30 और 30 प्लस पीपल दोस्तों जो हमारी स्किन 20 में हुआ करती थी वो 30 में नहीं रहती है इसका कारण है कि हमारी जो हार्मोन लेवल है वो decrease होने लग जाते हैं और जो हमारी body के cells होते हैं उनका turnover भी slow down हो जाता है और इसी के कारण हमें skin aging के sign दिखने लग जाते हैं जैसे कि skin dullness, dryness, fine lines और wrinkles का दिखना, dark sports का दिखना, हमारी आँखों के नीचे dark circles होना, आँखों का प्लफी दिखना और सबसे ज़्यादा जो experience क करने में आता है कि हमारी skin की sensitivity है वो बढ़ जाती है, यानि कि हमारी skin और ज़्यादा sensitive हो जाती है, दोस्तों आपको घबराने की ज़रूत नहीं है, अगर आप 30s में enter कर रहे हैं या already 30s में enter कर चुके हैं, अगर आप अपने skincare routine को थोड़ा सा भी change कर लें, तो इन skin aging signs को आप काफी समय तक दूर रख सकते हैं, दोस्तों skincare experts का कहना है कि अगर आप 30s में enter कर चुके हैं, तो इन points को follow करना ना भूले, पहली चीज, don't use wipes, बहुत सारी लोग अपने makeup को निकालने के लिए, अपने चेहरे को साफ करने के लिए, face wipes का इस्तेमाल करते हैं, और बहुत सारी ज Be gentle on your skin, friends, 30 plus ladies का कहना है कि उनकी skin जो है, बहुत irritable हो जाती है, intolerant हो जाती है, तो आपको अपनी skin की health को बनाए रखने के लिए, सही product का चुनाव करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 30s में आपको sign of aging से बचने के लिए, आपकी skin का और ज्यादा ध्यान रखने की ज़रूत है और साती सात में आपको anti-aging products का भी स्टिमाल करना है, नमबर 3 पे है, using proper cleansers, friends, 30s में आपको बहुती normal cleanser और face wash का स्टिमाल करना है, अब किसी भी micellar water का स्टिमाल ना करें, बहुती mild cleanser का स्टिमाल करें, और नमबर 4 पे है, spend your money on midday skincare routine, friends, जैसे कि आप जानते हैं कि 30s में हमा जाते हैं, और हमें especially midday skincare products पे ध्यान देना है, यानि कि आपके serum और anti-aging cream पे, instead of cleanser and moisturizers, serums और anti-aging cream जो हैं वो थोड़ी expensive होती है, because of their active ingredients, जो कि आपको anti-aging sign से बचाती है, तो दोस्तों ये थे 4 बहुती important skincare tips जो आपको याद रखने हैं और follow करने हैं, अब हम चलते हैं, वीड So here, question is, what should be the skincare routine for 30s skin? यानि कि जो लोग अभी 30s में पहुँचने वाले हैं, या 30s में already पहुँच चुके हैं, उनका skincare routine क्या होना चाहिए? दोस्तों, हर एक के skin type जो है, वो अलग होती है, और जो products मुझे suit करते हैं, ज़रू ही नहीं है कि वो आपके complexion को भी suit करें, लेकिन ये एक general practice है, जो आप follow कर सकते हो, irrespective of your skin type. तो दोस्तों, हमें अपने दिन की शुरुवात cleansing से करनी हैं, हमें अपने चेहरे को दिन में दो बार दोना है, और बहुत ही gentle face wash या cleanser का स्तेमाल करना है. दोस्तों, मैंने यहाँ पे कुछ face wash और cleansers mention किये हैं, जो हर तरह की skin type के लिए suitable है, और यहाँ पे मैंने जो भी products दिखाए हैं, उनकी सब की links जो है, वो description box में दी हुई है, आप वहाँ पे जाके इन products के बारे में ज़्यादा जानकारी हासिल कर सकते हैं. नमबर दो पे है toner, दोस्तों, वैसे मैं toners recommend नहीं करती हूँ, और जो toners होते हैं, वो उन ल यहाँ पे मैंने कुछ toners mention किये हैं, आप अपनी पसंद के अनुसार इनको इस्तिमाल कर सकते हैं. नमबर तीन पे है serum, मौशराइजर्स जो होते हैं, वो आपकी skin को hydrate करते हैं, साथी साथ में एक protecting layer का का काम करते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि आपकी skin जो है, वो अंदर से serum. दोस्तों, market में तरह तरह के serums available हैं, आपको इस टाइम पे hydrating और anti-aging serum का इस्तिमाल करना हैं. Serums जो होते हैं, वो थोड़े से expensive side में होते हैं, पर अगर आपको अपनी skin को aging होने से बचाना हैं, तो इसके लिए आपको serum का इस्तिमाल करना ही चाहिए. यहाँ पे मैंने इसके इसाब से कोई भी serum इस्तिमाल कर सकते हैं. नमबर चार पे है, मौशुराइजर. दोस्तों, जब हम skincare products का इस्तिमाल करते हैं, तो सबसे पहले हमें light liquid product है, उसको सबसे पहले लगाना है. यानि कि इसका क्रम इस तरह से होना चाहिए. सबसे पहले आप serum लगाएं, फिर म मौशुराइजर का इस्तिमाल करें, और उसके बाद में SPF, यानि कि sunscreen का इस्तिमाल करें. ऐसा करने से, जो सबसे liquid formula होता है, वो आपकी skin में अच्छे से penetrate हो जाता है. और उसकी उपर की जो layer है, वो आपकी skin को नरिश करती है और protect करती है. दोस्तों, अगर आपकी जो sunscreen है, व अपने aging process को delay करना चाते हैं, तो आपकी कोई भी age हो, आपको sunscreen का स्तिमाल करना ही है. SPF का आप daily स्तिमाल करें. अगर आप घर के अंदर रह रहे हैं, तो SPF 20 is more than enough. पर अगर आप बहार जा रहे हैं, तो broad spectrum के sunscreen का ही स्तिमाल करें. और दोस्तों, अगर आपको और जादा protection चाहिए, तो आप foundation का स्तिमाल कर सकते हैं, जिसके अंदर SPF हो. यहाँ पर मैं एक और जरूरी बात बताना चाहती हूँ, कि आप चहरे का ध्यान रखने के साथ साथ में अपनी गर्दन और हातों का ध्यान रखना बिलकुल भी ना भ जरू होते हैं. अगला स्टेप है आई क्रीम. दोस्तों, आप जैसे ही 30s में एंटर कर जाते हैं, उसके बाद में आपको अपने अंडर आई स्किन का भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है. और यह आपके स्किन के रूटीन का पार्ट होना ही चाहिए. दोस्तों, जैसे कि मै स्किन के रूटीन फ्राम डे टो नाइट। लेकिन रात के समय में हमारी जो skin है वो इन सब stress से उबरने की कोशिश करती है और repair mode में चली जाती है इसलिए हमारा morning और day skincare है वो skincare protection के बारे में होना चाहिए और इसके लिए हमें antioxidant serum और sunscreen को शामिल करना चाहिए और रात के समय में हमारी जो skin है वो regenerate होती है और इसके लिए हमें proper night skincare routine follow करना चाहिए सबसे पहले आप अपने चहरे को mild face wash से धो लें फिर serum का इस्तेमाल करें और उसके बाद में anti-aging night cream का इस्तेमाल करें दोस्तों यहाँ पर मैंने कुछ anti-aging night creams mention की है आप इन में से कोई choose कर सकते हैं या अपनी पसंद की कोई भी anti-aging night cream का इस्तेमाल कर सकते हैं और दोस्तों अब last का point है जो बहुत ही important है Get into your 8 hour sleep दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि रात के time में हमाई जो skin है वो repair होती है रिजन वेट होती है आप जितनी देर सोएंगे आपकी skin को उतना ही time मिलेगा रिपैर होने के लिए तो इसके लिए आप कम से कम 8 घंटे की नींद ले तो दोस्तों ये skincare routine था उन लोगों के लिए जो अपनी 30s में पहुँच गए है और आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा और आपके लिए helpful होगा दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो like के बटन को दबाना ना भूलें और इस वीडियो को आप अपने family और friends के साथ में share करें once again thank you so much for watching this video and take care करेंगे करेंगे